सभी टीचर्स और स्टूडेंट्स को सादर प्रणाम। अभी मध्य प्रदेश के सारे हाई स्कूल और मिडिल स्कूल और प्राइमरी स्कूल में इन तीन चार क्लासेस में एनएसए चल रहा है, यानी कि national achievement survey NS class three, fifth, eighth और टेंथ। इसमें यह जांचा परखा जाता है कि बच्चों का परफॉर्मेंस लेवल क्या है। यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं, ये मध्य प्रदेश के हमारे ज़िले छिंदवाड़ा का पिछला 2017-18 में जो NASNAL ACHIEVEMENT SURVEY हुआ था, उसके क्लास टेंथ का ये report card है। इसमें कुल जो पार्टिसिपेटिंग स्कूल थे वो 80 थे और कुल स्टूडेंट्स इसमें तीन हज़ार छियासठ लिए गए थे और उनका रिस्पांस यानी लगभग इतने सारे बच्चों ने इसमें रिस्पांस किया था। तो चलिए इनका एनालिसिस थोड़ा सा करते हैं और देखते हैं कि इस अचीवमेंट सर्वे में क्या बातें सामने आई थी जिसके आधार पर वर्तमान में भी अभी 2021 में ये अचीवमेंट सर्वे किया जा रहा है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इसमें क्लास टेंथ में मैथमेटिक्स, साइंस, सोशल साइंस और इंग्लिश और एमआईएल यानी कि जो इंडियन लैंग्वेज है, मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज, यहाँ तो खैर मध्य प्रदेश में बहुत ही कम इसके स्टूडेंट्स हैं, लेकिन मैथमेटिक्स, साइंस, सोशल साइंस और इंग्लिश, इसमें हम एवरेज देखते हैं कि बच्चों का एवरेज क्या है। ये है डिस्ट्रिक्ट का एवरेज यानी छिंदवाड़ा जिले का एवरेज परसेंटेज, और राइट साइड में यहाँ पर इस कॉलम में आप देख पा रहे हैं ये स्टेट का एवरेज है। तो यहाँ पर कुछ सिंबल्स बनी हुए राइट साइड में, सिग्निफिकेंट डिफरेंस है यानी स्टेट के इक्विवेलेंट यदि है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा है तो यहाँ पर इस तरह दिया हुआ है, और यदि कहीं डिस्ट्रिक्ट में प्रोग्रेस दिखाई गई है तो ऐसा अपर साइड में एरो बना हुआ है, लेकिन यदि डाउन है इसका मतलब रिजल्ट गिरा है। मैथमेटिक्स में आप देख पा रहे हैं स्टेट के एवरेज के समकक्ष ही है, 30.86 हमारे छिंदवाड़ा जिले का अचीवमेंट लेवल है और स्टेट का 30.72 है। साइंस में थोड़ा बढ़ा है, अधिक है स्टेट से। सोशल साइंस में 37 है और स्टेट का 36 है। इंग्लिश में 30.56 है, 29.65 ये लगभग ये थोड़ा बढ़ा है। तो इस तरह यहाँ पर तो हम देख रहे हैं कि स्टेट के इक्विवेलेंट है, लेकिन यहाँ पर आप कुछ दूसरी बातें भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, और वो ये कि इसका वाकई में परसेंटेज इतना कम है। अब आप ये सोचते होंगे कि भाई ये तो ठीक है स्टेट के एवरेज के बराबर है, लेकिन 30%, 33%, 37%, ये हम सिर्फ टेंथ की बात कर रहे हैं। इसके पहले यदि आप क्लास थ्री, फाइव और एट का यदि ये परसेंटेज, ये अचीवमेंट परसेंटेज देखेंगे तो वो 50% से अबव है, 50% से अधिक है। अभी हम सिर्फ टेंथ की बात कर रहे हैं, टेंथ के हमारा अचीवमेंट सर्वे किस तरह का है, तो ये तो खैर ठीक है स्टेट के लेवल के बराबर है, यानी स्टेट की स्थिति भी उतनी अच्छी नहीं है। अब हम आगे थोड़ा सा और देखते हैं अलग-अलग विषयों में कि परसेंटेज लेवल के हिसाब से स्टेट से कंपेयर किया गया है कि स्टेट लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल में यहाँ पर अचीवमेंट सर्वे किस तरह का था, यानी कि कितने परसेंटेज अचीव था। अब डिस्ट्रिक्ट और स्टेट यहाँ पर दोनों दिया हुआ है। यहाँ पर 76 परसेंट स्टेट लेवल पर जीरो से 35 परसेंट मार्क्स अचीव किए थे, यानी मैक्सिमम बच्चों ने जीरो से 35 परसेंट मार्क्स अचीव किए थे। अब आप सोच सकते हैं कि इसकी स्थिति कितनी अच्छी है या फिर अच्छी नहीं है, हम इसको इसको कह सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं स्टेट लेवल में मैथमेटिक्स में 76.83 परसेंट है और वहीं पर हमारे डिस्ट्रिक्ट में 76.77 है। इसका मतलब ये हुआ कि स्टेट लेवल से भी खराब स्थिति है डिस्ट्रिक्ट की है मैथ्स के मामले में। इसी तरह साइंस में आप देख पा रहे हैं, बाकी खैर स्टेट से चूंकि कंपेयर किया गया है इसलिए चलिए ठीक है, इधर का ये व्हाइट कलर है, लेकिन यहाँ पर ये जो रेड में दिया हुआ है ये इस कलर में, ये स्टूडेंट एट रिस्क, यानी कि मैथ्स में स्टेट लेवल, स्टेट से यदि कंपेयर किया जाए तो डिस्ट्रिक्ट में मैथ्स की स्थिति अच्छी नहीं कही जा सकती है मैक्सिमम बच्चों की। इसी तरह साइंस में भी आप देख पा रहे हैं स्टेट लेवल से भी काफ़ी कम परसेंटेज है, यानी मैथ्स में भी अच्छी स्थिति नहीं है। इसी तरह सोशल साइंस में भी अच्छी स्थिति नहीं है मैक्सिमम, ये तो लगभग 50 परसेंट यहाँ पर आ गया है, लेकिन चलिए मान के चलते हैं कि अदर ये दोनों सब्जेक्ट की तुलना में सोशल साइंस थोड़ा ठीक माना जा सकता है, क्योंकि इसमें 48 परसेंट बच्चे ही इस लेवल में आए हैं सबसे लोअर कैटेगरी में। आगे इंग्लिश में हम देखें, इंग्लिश में 75.96 यानी इंग्लिश में भी अच्छी स्थिति नहीं है। जिस तरह की गणित में स्थिति थी ठीक उसी तरह इंग्लिश में भी ये स्थिति बनी हुई है, यानी स्टेट का जो 80 परसेंट है उससे थोड़ा कम है, उससे थोड़ा कम है, लेकिन फिर भी एट रिस्क हम कह सकते हैं। क्योंकि एम I L की तो कोई बात नहीं है, यहाँ पर बहुत कम स्कूल ऐसे मिलेंगे, लेकिन फिर भी maximum number percentage of students हम यदि इस चीज़ को देखें तो यहाँ पर ज़्यादा बच्चों का जो प्रतिशत है वो इसी लेवल में आ रहा है zero to thirty five percent में, जबकि मैक्सिमम 51 से अबव रहना चाहिए था, यानी 51 से लेकर 100 परसेंट तक यदि अचीवमेंट लेवल ये इतना अधिक आता 50 परसेंट तो ये अच्छा माना जा सकता था, जबकि इधर बहुत कम है। इसके आगे हम देखते हैं कि सब्जेक्ट जो कंटेंट बेस है उसमें डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का परसेंटेज किस तरह का है। मैथमेटिक्स में पूरे स्टेट का जो हमारा परफॉर्मेंस है थर्टी पॉइंट सेवन टू है, जबकि मैथमेटिक्स में ही हमारे डिस्ट्रिक्ट का जो परफॉर्मेंस लेवल है थर्टी पॉइंट एट सिक्स, यानी सिग्निफिकेंट डिफरेंस हम मान सकते हैं। स्टेट के लगभग सेम ही है, यहाँ पर ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है। इसी तरह साइंस में देखिए ये भी ये भी लगभग सेम है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा है। यहाँ पर कुछ मटेरियल और ये साइंस के दो तीन टॉपिक में थोड़ी सी अच्छी स्थिति दिख रही है स्टेट से। सोशल साइंस में लगभग भी सिग्निफिकेंट है, एक दो चीज़ों में थोड़ा सा चैप्टर्स में थोड़ा सा अच्छा लेवल है। इंग्लिश में देखें ये भी लगभग सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है। अब इसके बाद थोड़ा सा हम देखते हैं बॉयज़ और गर्ल्स, यानी जेंडर वाइज। जेंडर वाइज में हम देखते हैं मैथमेटिक्स के मामले में मैथ्स गर्ल्स से थोड़े से ठीक थे और साइंस में बॉयज़ थोड़े से ठीक हैं, सोशल साइंस में बॉयज़ थोड़े कमज़ोर हैं, ये मान के चल सकते हैं हम। इंग्लिश में इंग्लिश में बॉयज़ थोड़े ठीक हैं। तो इस तरह यहाँ पर कोई ज़्यादा विशेष अंतर हम इसको नहीं मान सकते, क्योंकि ये जो परसेंटेज लेवल है यही हमें काफ़ी कुछ चिंता में डाल देता है।
उसके बाद परफॉर्मेंस लोकेशन के हिसाब से कि रूरल में किस तरह की स्थिति है और अर्बन में क्या स्थिति है, यानी ग्रामीण क्षेत्रों में और शहरी क्षेत्रों में। मैथमेटिक्स का आप परसेंटेज देखें तो ग्रामीण क्षेत्रों में परसेंटेज 31 परसेंट है, यानी कि ये ठीक ठाक है, हम इसको ठीक मान सकते हैं, इसलिए क्योंकि शहरी क्षेत्रों में गणित के मामले में, मैथ्स के मामले में परसेंटेज लेवल, अचीवमेंट लेवल कम है। साइंस में साइंस में भी ग्रामीण क्षेत्रों में ठीक है, जबकि शहरी क्षेत्रों में उतना अच्छा नहीं है। और सोशल साइंस में भी थोड़ा ठीक है। इंग्लिश में हम देखें, अब इंग्लिश में थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। शहरी क्षेत्रों में 31.42 परसेंट है, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में 30.19 या थोड़ा गिरा है। एमआईएल तो खैर हम छोड़ देते हैं। अब थोड़ी सी हम बात करते हैं गवर्नमेंट स्कूल और गवर्नमेंट एडेड और साथ ही गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल की। तो हम इन सारे सब्जेक्ट में बात करेंगे गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल के बीच में एनालिसिस की। तो गवर्नमेंट स्कूल्स में मैथमेटिक्स में 31 परसेंट अचीवमेंट लेवल रहा है, जबकि प्राइवेट स्कूल में 30.61 अचीवमेंट लेवल रहा है, यानी गवर्नमेंट स्कूल का ठीक है। साइंस में हम देखें 33.46 ये थोड़ा कमज़ोर है प्राइवेट स्कूल्स के कंपैरिजन में। सोशल साइंस में गवर्नमेंट स्कूल का थोड़ा ठीक है प्राइवेट स्कूल के कंपैरिजन में, लेकिन इंग्लिश में स्थिति उतनी अच्छी नहीं है। इंग्लिश में 29.7 ये गवर्नमेंट स्कूल का परफॉर्मेंस लेवल है, जबकि प्राइवेट स्कूल का जो परफॉर्मेंस लेवल है वो है 34.84, यानी कि कम है। तो यहाँ पर इंग्लिश में ज़्यादा सुधार की गुंजाइश, सुधार की आवश्यकता है। इसी तरह यदि हम इसको सोशल ग्रुप के हिसाब से देखें तो सोशल ग्रुप तो खैर उतना मायने नहीं रखता है कि वो आ, हम उसको किस तरह का उनका परफॉर्मेंस लेवल होगा। हालांकि ये भी एक तरीका है। शेड्यूल कास्ट में 30.08 परसेंट कम आया है, शेड्यूल ट्राइब में थोड़ा अच्छा है, थोड़ा अच्छा मान सकते हैं। ओबीसी में 47.8 परसेंट है, यानी ये 50 परसेंट के आसपास हम इसको ठीक ठाक मान सकते हैं। और अदर्स में 4.60 और सी डब्ल्यू एस एन भी थोड़ा सा ये काफ़ी कम परसेंटेज होता है जनरली। तो नंबर और परसेंटेज ये दोनों चीज़ें दी हुई, तो परसेंटेज से हम इस बात को समझ सकते हैं। अब थोड़ा सा कंटेंट की बात करते हैं, तो ये जो कंटेंट्स हैं जनरली सर्वे में इसी तरह के कंटेंट्स पूछे जाते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैथमेटिक्स के जो कंटेंट है वो algebra, geometry, mensuration, trigonometry, coordinate geometry, number system, statistics और प्रोबेबिलिटी। ठीक इसी तरह साइंस में food, materials, the living world, moving things, people and idea, how things work, natural phenomena, natural resources. इसी तरह सोशल साइंस में हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस के बारे में बच्चे क्या जानते हैं, इसका परफॉर्मेंस लेवल चेक किया जाता है। इंग्लिश में देखें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और लैंग्वेज एलिमेंट्स, यानी कि इंग्लिश में सुधार की आवश्यकता है। तो इस तरह टीचर्स आपने यहाँ पर देखा कि ये जो हम इसका पूरा का पूरा एनालिसिस जो हम देख रहे थे, तो स्थिति खैर स्टेट के लेवल में यहाँ अच्छी तो मानी जा सकती है, ये सबसे पहले वाले जो एनालिसिस चार्ट में हम देख रहे हैं। लेकिन एक बात यहाँ पर देखनी होगी कि ये जो परफॉर्मेंस लेवल है ये मिनिमम थर्टी आप देख रहे हैं, ट्वेंटी नाइन सॉरी यहाँ पर स्टेट एवरेज जो है ट्वेंटी नाइन, यदि हम इसको ट्वेंटी नाइन स्टेट का एवरेज मान लें, और सबसे अधिक स्टेट का जो एवरेज है वो वो in mathematics, science, social science और इंग्लिश में यदि हम देखें तो सबसे अधिक है सोशल साइंस में। लेकिन लेकिन यहाँ पर आप एक चीज़ गौर करें कि ये क्या ये परसेंटेज परसेंटेज लेवल ठीक कहा जा सकता है? जबकि आप यदि देखें थ्री, फाइव और एट्थ क्लास का परफॉर्मेंस लेवल देखें, अचीवमेंट लेवल देखेंगे तो वो लगभग 50 परसेंट, सिक्सटी परसेंट से अधिक है। इसका मतलब ये हुआ कि क्लास टेंथ में आने पर बच्चे बहुत सारी चीज़ों में कमज़ोर हो जाते हैं। अब इसी कारण यह अचीवमेंट सर्वे जो किया जा रहा है उससे हमें ये देखना है हमारे ज़िले में जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो अचीवमेंट अच्छा हासिल कर सकते हैं। अभी तो चूंकि फर्स्ट यहाँ पर पहला प्रैक्टिस सेट दिया गया है और ये टीचर्स के द्वारा समझाया गया है, तो सेकंड और थर्ड में ये देखना होगा कि क्या हम इसको अचीव कर पाएंगे। इसी उम्मीद के साथ फिर कभी इस संबंध में कोई बात सामने आती है तो हम इस पर बात ज़रूर करेंगे। और ये एक ऑथेंटिक मैंने पीडीएफ डाउनलोड किया है एनसीईआरटी की साइट से और ये 2017-18 में जो सर्वे हुआ था उसका ये पूरा का पूरा आकलन है। तो मिलते हैं फिर कभी। नमस्कार, जय हिंद।